जापान चार बड़े और अन्यक छोटे दीपों का एक समूह है। यह दीप एसिया के पूर्व में समूंद्र टठ यानि प्रासांत महासागर में स्थी थे। इसके निकटम परुसी देश चीन कोरिया तथा रूस है। जापान अपने देश को निपान करते हैं जिसका मतलब ह जापान का सूरी योद्व क्या देश भी कहा जाता है। जापान की राजधानी टोकियो है और इसके बड़े महानगर योकोहामा ओसाका और क्योटर है। इस देश में बहुत धर्म देश का परमुप धर्म है। और जापान की जनसंख्या में 96 परतिसत बहुत अनुआई है यहां की राजधासा जापानी है। जापान अपने संस्कृती खानपान से लेकर टेकनोलजी के लिए दुनिया भर में मसूर है। जापान को एसिया का सबसे बीट सी देश माना जाता है। यहां के लोगों के गिंती दुनिया में सबसे मेहनती लोगों में होती है। आज हम आपको इस देश से जुड़े कुछ खास रोचक तत्यों याने फैक्ट के बारे में पताएंगे समय का खास दियान जापान के लोग समय के पावन होते हैं यहां के लोग किसी भी काम को समय पर करने के लिए पूरी दुनिया में जाने जाते हैं इतना ही नहीं जापान में चलने वाली टेन 30 सकेन से ज़्यादा लेट नहीं होती है बच्चों के लिए है खास नियम जापान में ऐसा कानून भी है जिसके तह बच्चों को 10 साल की गुमर तक किसी भी तरह की कोई भी पैच्छा नहीं देनी पड़ती है इन 10 सालों में उन्हें बच्च्पन की जिन्दगी का मज़ा लेने का मौका दिया जाता है जोर से बोलना असबहता है जापान में सारवजिनिक अस्थानों पर जोर जोर से बोलना या किसी चीज को सुंगना जापान में असबहता माना जाता है इतना ही नहीं यहां दो लोगों को हाथ पकड़कर साथ चलना भी अच्छा नहीं माने जाता है जपान में लोग नए साल की खुशी में सबसे पहले मंदिर में जाकर 108 बार गंडिया बजाते हैं जूपकर सम्मान करना जपान एक प्राचिन देसे यहां के रिती रिवाच और परमपराय भी बेहत अनुठे हैं जैसे हमारे देस में लोग हाथ जोड़कर अभिवादन करते हैं ठीक हो इसे ही जपान में किसी भी व्यक्ति के सम्मान में जूपकर अभिवादन का रिवाच है सबसे खास बात यह है कि जो कितना ज्यादा सम्मानित होता है उसके प्रति उतना ही ज्यादा जूपकर जाता है लंबा जीते हैं जापानी जापान की लोग साप सफाई के प्रती बहुत ही जागुरुक है बिद्यालों में छात्र और सिच्छक दोनों मिलकर कच्छाओं की सफाई करते हैं यहां की लोग लंबी उम्र के होते हैं जापान की लोग की ओसत उम्र बिरासी वरसे जो सभी देश चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को दबाएं ताकि आने वाली हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें